Hello friends, my name is Shashank Jain and welcome to my channel Woodofa. कि जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अपने चैनल पर खूब सारे वीडियोस बनाता हूं इंटीरियर्स एंड आर्किटेक्चर को लेके, खूब सारे डिज़ाइन आइडियाज़ शेयर करता हूं आप लोगों के साथ। आज मैं आया हूं mahagun mezzaria में। ये एक फोर बी एच के का अपार्टमेंट है जो हमने डिज़ाइन एंड बिल्ड किया था। इसमें मैंने एक और वीडियो बनाया था जब वो बिफोर का वीडियो था, जब बिल्डर ने आ, हमारे क्लाइंट को फ्लैट डिलीवर किया तो कैसा लग रहा था, किस पोजीशन में वो फ्लैट था और आज हमने उसे कितना खूबसूरत बना दिया है। तो अभी मैं सबसे पहले आपको एक्सप्लेन करूंगा इसकी एंट्रेंस, कि एंट्रेंस में हमने क्या-क्या किया और फिर एक-एक चीज़, घर के एक-एक दीवार, एक-एक एलिमेंट को ज़रूर बताऊंगा कि हमने कौन सा मटेरियल यूज़ किया और क्या-क्या उस घर में किया। अगर आप फैसिनेट होना चाहते हैं और समझना चाहते हैं कि क्या-क्या इंटीरियर के नए आइडियाज़ हैं जो कि हम कर सकते हैं अपने घर में, तो ये वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। मैं एक बहुत बढ़िया बोनस टिप भी दूंगा आखिरी में, तो ज़रूर देखना है आपको ये video till the end. So guys, मैं अब आपको फॉयर एरिया एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जनरली क्या होता है, अपार्टमेंट के बाहर और अंदर कुछ कुछ जगह होती है, तो एंट्रेंस पे ना काफ़ी सारी चीज़ें करी जा सकती हैं। यहाँ पर हमने क्या किया, ये लगभग साढ़े छः फुट का हमारा एंट्रेंस था, सो अबाउट टेन फीट के करीब इसकी डीप वाइडनेस थी। तो यहाँ पर ना हमने एक शू रैक बनाया और एक शू रैक भी बड़ा अच्छा डेकोरेट करके बनाया। आपको इस वीडियो में दिखेगा कि जैसा आप देख रहे हैं, हमने दोनों तरफ गद्दी लगाई कि आप बैठ के अपने जूते पहन सकते हैं। इसको नीचे ओपन करने के लिए कि आप इजीली ओपन करके अपने जो डर्टी शूज़ हैं वो रख सकें। और हमने यहाँ पर ऊपर ड्रॉर्स भी बनाई कि बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो आप ड्रॉर्स में रखना चाहते हैं तो शू रैक में वो रख सकते हैं। एंड then ये एक पूरा बड़ा सा शू रैक बनाया जिसके अंदर खूब सारी शेल्व्स भी डाल दी, तो जितने भी गंदे जूते हैं ना वो सब कुछ यहीं रह जाएंगे। जो डेली वेयर का सामान है वो यहीं रह जाएगा। जो आपका पार्टी वेयर के महंगे गुची, अरमानी और लुई विटॉन है ना, वो आप अपनी अलमीरा में रख लोगे। सो गाइस, अब फॉयर की बात तो हो गई, अब मेन गेट की भी बात कर लेते हैं। तो ये एक बड़ा सा चार फीट का हमने गेट बनाया यहाँ पर। तो जो बिल्डर ने गेट दिया था उसको हटा दिया और एक और फ्लश डोर लगाया, उसके ऊपर एक veneer लगाया, matt polish करी और आप जैसा देख रहे हैं ना यहाँ पर हमने रोज़ गोल्ड की प्रोफाइल्स लगा दी। तो एक अच्छा डिज़ाइन, एक अच्छा लग्जरी बन गया। और यहाँ पर हमने एक डिजिटल बायोमेट्रिक ऑटोमेटिक लॉक भी लगा लिया। और ये लॉक पता है कहाँ का है? डोरसेट का है। Dorset is a dear company and a good friend. Saurabh Bansal मेरा फ्रेंड है, उसकी ये कंपनी है और बहुत अच्छा सामान वो लोग बनाते हैं और इंडिया में इनका बहुत बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। अगर आप डिजिटल लॉक्स देख रहे हैं तो डोरसेट के लॉक्स देख सकते हैं। They are very good locks. Even जो कब्जे हैं घर में, जो अलमारी में लगते हैं या आपके दरवाज़ों में लगते हैं, दरवाज़ों के मोर्टिस लॉक्स हैं, वो भी आप इस कंपनी से ले सकते हैं। इस तरीके से हमने एक ग्रैंड एंट्रेंस डिज़ाइन करी और चौखट के आजू बाजू एक अच्छी सी पैनलिंग करी, थोड़ा सा veneer का काम किया, थोड़ी सी पॉलिशिंग का काम किया और थोड़ी फील को इन्हांस करने का भी काम किया। आओ देखते हैं हमने घर में अंदर क्या क्या किया। Come on.
So now we are entering into the flat. आप जैसे देख रहे हैं, जैसे four B H K lavish flat, और ये बहुत ही ज़बरदस्त इंटीरियर तो हमने किया ही किया है, और जो यहाँ के लोग हैं ना बहुत ही बढ़िया हैं, तो उनके लिए हमने बहुत अच्छा फ्लैट एक यहाँ पर डिज़ाइन कर लिया। तो ये एंट्रेंस है, यहाँ से हम डाइनिंग एरिया में जाते हैं और अगर आप राइट जाएंगे तो यहाँ पर हम ड्राइंग रूम में आ जाते हैं। तो ड्राइंग रूम और डाइनिंग एरिया के बीच में एक छोटा सा इंटरनल फॉयर एरिया भी है और हमने उसको इंटेंशनली क्लीन एंड ओपन रखा है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक वॉल है, मैंने पहले वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था, एक बड़ी गंदी सी प्लेन सी वॉल थी, इसको यहाँ पर वेनियर की पैनलिंग करी। ये 3D panels हैं। अगर आप मेरा हाथ देखोगे तो देखो मेरा हाथ ना ये ऐसे मूव अराउंड कर रहा है, इसका मतलब पता है क्या है? ये 3D panel है, इसके ऊपर हमने डिको पेंट किया है matt finish में, और लुक को एनहांस करने के लिए इसको CNC cut भी कराया है। तो एक काफ़ी डिटेलिंग का काम, काफ़ी बारीकी का काम मेरी डिज़ाइनर ने यहाँ पर किया। और जब हम इसका विजुअलाइजेशन कर रहे थे ना डिज़ाइन पे, तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था। तो मैं कई बार इसलिए बोलता हूँ कि आप अपने डिज़ाइनर पे विश्वास रखो और ट्रस्ट करो कि जो हम विजुअलाइज कर रहे हैं ना, हमें पता है हम क्या डाल रहे हैं, अच्छा लगेगा, जस्ट ट्रस्ट अस। तो ये mahagun mezzaria है और यहाँ पर ना एच वी ए सी का हमने काम करा। तो एच वी ए सी क्या होता है? सेंट्रल एयर कंडीशनिंग, जैसे होटल्स में, बैंकेट्स में आप देखते हैं ना, तो हमने घर के अंदर भी ये किया। पर इसके अंदर ट्रैप डोर्स आते हैं, इसके अपने कुछ यूनिट्स बनते हैं। उन ट्रैप डोर्स को छुपाने के लिए हमने यहाँ पर एक लूवर की पैनलिंग करी और थोड़ा सा वुडन की फील उसके अंदर ऐड कर दी कि जैसे आप ऊपर देखेंगे थोड़ा सा एक प्रोफाइल लाइट ऐड कर दी। और जब मैं रात को इसको as a mood light on करता हूँ ना, और भी ज़्यादा वाव का फैक्टर आता है और पता भी नहीं लगेगा आपको कौन सा डोर खुल रहा है, तो कौन सा एसी का डोर है और कौन से ट्रैप का डोर है, आपको बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा। इसको बोलते हैं hidden wall ceiling. So guys, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ घर का सबसे पहला और सबसे important part, the formal drawing room. और ये ना एक डबल हाइट स्पेस है कि जनरली बिल्डर्स के यहाँ ये स्पेस नहीं होती, पर mahagun mezzaria की ब्यूटी यही है, इस बिल्डर, इस सोसाइटी में ये डबल हाइट पूरी एक स्पेस मिली है। जनरली ये कोठियों में या आप जब पूरा अपना घर बना रहे होते हो स्क्रैच से तो ही मिलती है। तो यहाँ पर ये पूरी एक डबल हाइट स्पेस की वजह से the granularity of the space is बहुत ही ज़बरदस्त। तो उसको उतना सुंदर तरीके से हमने यहाँ पर डिज़ाइन भी किया है। तो मैं ड्राइंग रूम के अंदर आ गया हूँ और आप देखोगे काफ़ी अच्छी स्पेस है। So about seventeen eighteen feet by fifteen feet twelve feet के करीब ये स्पेस बन जाती है और एक डबल हाइट पूरी एक वॉल है। तो यहाँ पर हमने दो तीन एलिमेंट्स को यूज़ किया। अगर मैं आपको बताऊँ नहीं ये कौन सा एलिमेंट है तो आप फोटो में या वीडियो में या एक्चुअल टच करके नहीं पता कर सकते। ये एक वॉलपेपर है, इसको हम मार्बल भी लगा सकते थे, टाइल भी लगा सकते थे, पर यहाँ पर हमने एक वॉलपेपर का यूज़ किया to make it look more enhanced. और ये एक अच्छा मेटलिक्स का फील, एक मार्बल का फील इस घर में डाल रहा है। साथ में ये एक मिरर है एंड एक लूवर है।
दो साथ में बाजू बाजू वॉल लाइट्स हैं जो कि अच्छा एक Decor, एक सेंस क्रिएट कर रही है। सो, एक यू शेप सोफा हमने यहाँ पर यूज़ किया है। So three seater, three seater and three seater which gives you a nine seater plus two crown chairs as well. तो 11-12 लोगों की सीटिंग ना बहुत आसानी से यहाँ पर बन गई। तो आप देखेंगे कि बहुत अच्छा हमने यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन यूज़ किया। जनरली ग्रीन और बेज को लोग कम यूज़ करते हैं, बेज ब्राउन्स के साथ ज़्यादा यूज़ होता है। यहाँ पर हमने ग्रीन और बेज को यूज़ किया है। इस सोफे की हाइट भी बड़ी एप्टली हमने रखवाई है, जिससे कि जब भी हम कोई बैठें तो हमारे हाथ, हमारा पैर, हमको वो कंफर्ट, वो फीलिंग भी मिल पाए। तो भले ही फॉर्मल एरिया है, ज़्यादा देर नहीं बैठना है, पर जो जितनी देर भी बैठना है उतना अच्छा लगे और मज़ा आए। तो इस पूरी वॉल पे हमने लूवर्स, mirrors, वॉलपेपर के साथ एक बड़ा रग लगाया और एक बहुत ही सुंदर polyester finish में विनियर के साथ ये एक टेबल बनाई। इसको ना हम carbon veneer भी बोलते हैं। तो आप अगर इस टेबल की डिटेलिंग देखोगे ना, बहुत ही मेहनत से कस्टमाइज़ करके हमने इसको डिज़ाइन बनवाया और इस पूरे स्पेस में बहुत ही एप्टली ये जेल कर रही है, क्योंकि ये डबल हाइट के कर्टेन्स एंड शेयर हैं। तो इसके साथ हमने एक मोटर यूज़ करी, ऑटोमेटिक कर्टेन्स डाले, सॉम्फी की मोटर यूज़ करी। यहाँ पर मैं चाहूँ तो इसको मैं रिमोट कंट्रोल से प्लस माइनस करके बंद खोल कर सकता हूँ। तो ये साथ में जो जगह है ये दो क्राउन चेयर्स की जगह है। इन क्राउन चेयर्स को पीछे दीवार पे भी लगा सकते हैं और इसको यहाँ पर भी लगा सकते हैं। हमने थोड़ा चूज़ किया इसको सेंटर में रखने के लिए और पीछे थोड़ा वॉक अराउंड का स्पेस बना दिया कि थोड़ा ड्राइंग रूम की फील और बड़ी और ग्रैंडुलर आ जाए। तो कल को यहाँ पर एक पेंटिंग भी लगाई जा सकती है, एक टीवी यूनिट भी लगाया जा सकता है। हमने यहाँ पर एक स्विच सॉकेट लगाने की जगह छोड़ दी कि अगर एक बहुत बड़ा 70 इंचेस का टीवी लगाना होगा ना तो भी हम यहाँ पर लगा सकते हैं। तो आप इन एंड ऑल देखेंगे very subtle, very nice, very very premium feel हमने डाली है इस ड्राइंग रूम के अंदर, जो कि डबल हाइट को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर रहा है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस घर की फ्लोरिंग पे हमने क्या किया। घर की गाइस फ्लोरिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हमने यहाँ पर ना इटालियन मार्बल का यूज़ किया। आप देख रहे हैं कि ये पूरा एक इटालियन मार्बल है जो कि हमने यूज़ किया है यहाँ पर। इसके ऊपर डायमंड की पॉलिशिंग करी कि मार्बल ना अपने आप में बिल्कुल भी मज़ेदार नहीं है अगर आप उसकी पॉलिशिंग सही से ना करो। तो कई बार मैं लोगों को बोलता हूँ मार्बल तो अच्छा लगा लिया, अगर पॉलिशिंग में कंजूसी कर ली ना पूरे मार्बल की वैल्यू ही ख़राब हो जाएगी। तो आपको अच्छे से पॉलिशिंग करनी है। यहाँ पर हमने डायमंड पॉलिशिंग का यूज़ किया थोड़ी फील को इन्हांस करने के लिए और ग्लॉसी फील बनाने के लिए। अगर आपको ग्लॉस नहीं रखना तो आप मैट फील भी लगा सकते हो, मैट की पॉलिशिंग भी कर सकते हो। तो पूरे घर में हमने ड्राइंग रूम में, डाइनिंग में, लॉबीज़ में, कॉमन एरियाज में इटालियन मार्बल को यूज़ किया और बेडरूम में वुडन फ्लोरिंग को यूज़ किया। तो इस तरीके से इस घर की फ्लोर की टाइपोलॉजी। अब मैं आपको आगे घर में दिखाता हूँ कि बेडरूम्स में क्या-क्या है। इस वीडियो के अंदर आपको सारा डिटेलिंग मिल जाएगी। गाइज अब मैं एंट्री से ना टुवर्ड्स द डाइनिंग एरिया इनफॉर्मल लॉबी एंड किचन की तरफ जा रहा हूँ। तो यहाँ से मैंने एंट्री किया और मैं एंट्री करते ही I am now walking into the dining area. तो ये अब हमारा पहला इनफॉर्मल स्पेस है, पूरा डाइनिंग है घर का। तो यहाँ पर हमने एक बहुत बढ़िया एट सीटर डाइनिंग टेबल लगाई, सुपर लग्जरी। आप अगर यहाँ चेयर्स की डिटेलिंग देखें, आप यहाँ पर ऑनिक्स का पत्थर देखें या उसके ऊपर इनले का काम देखें, एक एक चीज़ बहुत पर्टिकुलर है और ढूंढ ढूंढ के सोच सोच के इसको बनवाई गई है। तो ये पूरा एरिया एक डाइनिंग एरिया और एक इनफॉर्मल लॉबी का एरिया है फॉर योर इनफॉर्मल पीपल। जैसे कि जब घर में गेस्ट आते हैं या अपने प्राइवेट लोग आते हैं, आपकी फैमिली आती है, बहन भाई, मामा चाचा ताऊ आते हैं, तो वो यहाँ बैठ सकते हैं, जिनके साथ कोई फॉर्मेलिटी नहीं है और वो इनफॉर्मल गेस्ट हैं। इसी एरिया में हमने ये डाइनिंग एरिया, साथ में एक buffet counter cum crockery unit बनाया कि आप देख सकते हैं कि एक पीछे विंडो है और विंडो का थोड़ा शेड आउट कम करने के लिए एक बहुत बढ़िया यहाँ पर सिल्क के हमने ब्लाइंड्स लगाए। ये अक्सर लोग बताते भी नहीं हैं, कस्टमाइज हमने किया है और इसको सिल्क की शेड में ब्लाइंड्स लगवाए हैं। ये दो टॉल क्रॉकरी यूनिट्स हैं, आप यहाँ देखेंगे तो इनके अंदर अपनी Lighting है, जैसे मैंने आपको खोल के दिखाया, और एक बहुत ही सुंदर ग्लास के शटर्स हैं और ये पूरा एक क्रिस्टल क्लियर क्रॉकरी का टॉल यूनिट बन जाता है। और साथ में बहुत ही बड़ा ये अबाउट पंद्रह फीट का स्पेस है और इसमें हमने एक बहुत बड़ा बूफे काउंटर भी लगाया है। तो जो buffet counter cum crockery unit का भी काम करता है। तो कई बार पता है क्या होता है कि आपकी डाइनिंग टेबल ना भर जाती है और आपको लगता है कि मैं सब्जी कहाँ रखूँ, मैं सामान कहाँ रखूँ, मैं घर को क्लीन कैसे करूँ, तो उस पर्पज़ के लिए इसको बूफे काउंटर बोलते हैं। तो ये भी होटल्स का कॉन्सेप्ट है, रेस्टोरेंट्स का कॉन्सेप्ट है, पर हमने इसको घर में डाल दिया है। तो ये पूरा स्टोरेज के साथ आप देख सकते हैं कि लॉट ऑफ स्टोरेजेस है। तो ये पूरी सॉफ्ट क्लोज हमने हेटेक के हिंजेस यूज़ करे हैं यहाँ पर। और मैं जैसे जैसे आपको और बताऊंगा तो इसके अंदर हमने matt finish की सतवारी और लैमिनेट यूज़ करी है। तो कई बार लोग मुझसे बोलते हैं कि शशांक लैमिनेट थोड़ा तो चीप लगता है ना, मैं बोलता हूँ कुछ भी चीप नहीं है। पता क्या है, आपको करने का तरीका आना चाहिए, आपको वर्कमैनशिप आनी चाहिए। आप लैमिनेट को भी खूबसूरत बना सकते हैं और डिको भी ख़राब हो सकता है। एक्चुअल पत्थर लगा दीजिए वो भी ख़राब हो सकता है अगर आपने सही तरीके से लगवाया नहीं है। इंपॉर्टेंट पता है क्या, आप क्या काम करवा रहे हैं और किससे करवा रहे हैं। अगर आप एक गली के लोकल कारपेंटर को पकड़ के कराएंगे ना तो हो सकता है गड़बड़ हो जाए। मैं ये नहीं कहूँगा वो ख़राब आदमी है, उसको आता नहीं होगा काम। हो सकता है एक अच्छा कारपेंटर एक अच्छी चीज़ को बहुत अच्छा बना दे, तो ये डिपेंड करता है। तो आगे बढ़ते हैं। तो ये अनदर एक क्रॉकरी यूनिट है, आप जैसे देख पाएंगे, अ, अभी कैमरा में आपको दिखेगा। ये भी एक क्रॉकरी यूनिट है। हमने दो टॉल यूनिट्स यहाँ पर बनाए हैं और सब कुछ सॉफ्ट क्लोज फिटिंग, सब कुछ अ, एक बहुत ही nice minimal look and feel के लिए हमने बनाया है। अब जो मैं कहाँ खड़ा हूँ ना, ये किचन का एंट्रेंस है। तो आप बोलोगे शशांक ये किचन के एंट्रेंस पे क्या लगा दिया, तो इसको ना हम पार्टीशन बोलते हैं। तो ये मेटल का पार्टीशन है, this is all S S, stainless steel का मेटल है और फ्लूटेड ग्लास, जैसे आप मेरा हाथ देखिए ये टर्न हो रहा है, थोड़ा सा मूव हो रहा है, तो ये फ्लूटेड ग्लास का हमने पार्टीशन बनवाया है। अक्सर पता है क्या होता है, लोग ना किचन के बाहर कुछ भी ब्रेकफास्ट काउंटर, कुछ भी स्लाइडिंग पार्टीशन, कुछ भी बहुत सारी चीज़ें करवा लेते हैं। कई बार ना वो Decor में अच्छा नहीं लगता डाइनिंग एरिया के। तो अगर आप एक लग्जरी घर बनाएंगे तो हो सकता है ब्रेकफास्ट काउंटर नहीं बनाएं, हो सकता है आपको बनाना हो। तो अगर जब ब्रेकफास्ट काउंटर की नीड नहीं होती तो हम कुछ ऐसा अच्छा सा पार्टीशन डाल के किचन को बाईफाट कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा मेटल का partition with rose gold finish, साथ में थोड़ी गोल्ड की यहाँ पर पीवीडी की कोटिंग भी हमने कराई है। तो अब यहाँ से हम एंटर कर रहे हैं towards the kitchen area. And इस फ्लैट की खासियत बताऊँ क्या है कि इसकी जो स्पेसेस है ना, कॉमन स्पेसेस काफ़ी बड़े हैं। हमने किचन को और बड़ा कर दिया, इसकी यूटिलिटी को ना किचन का पार्ट बना दिया और बीच में कोई दरवाज़ा ही नहीं लगाया। उससे यूटिलिटी और सुंदर लगने लगी, किचन और बड़ी लगने लगी। तो आओ मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने किचन में क्या किया। ये किचन की एंट्रेंस है, इसके ऊपर सबसे पहले तो हमने एक विनियर की ना पैनलिंग करी। कई बार क्या होता है किचन की एंट्रेंस बहुत ही वीक लगती है, अच्छी नहीं लगती। तो इसको अगर आप थोड़ा सा पैनल कर दें, मे बी वो विनियर से हो सकता है, डिको से हो सकता है, लैमिनेट से हो सकता है, किसी भी मार्बल से हो सकता है। हमने यहाँ पर विनियर का यूज़ किया और उसको अच्छे से पैनल किया। अब यहाँ से मैं अपनी किचन में एंटर कर रहा हूँ। एंट्री करते ही आप देखेंगे एक बहुत बढ़िया सा एल शेप काउंटर है, एक बढ़िया बिल्ट इन यूनिट है। तो माइक्रोवेव, ओटीजी, विकर बास्केट सब कुछ इसी यूनिट में आ गया। इसके साथ एक बहुत बड़ी पैंट्री यूनिट है। आप देखिए, आपको भी वीडियो में दिखेगा, सो ये समझ में आएगा आपको कितनी बड़ी एक पैंट्री यूनिट है। हालांकि मेरी अपनी पर्सनल चॉइस कभी भी ना एसएस के पैंट्री यूनिट को लेकर नहीं होती है। बहुत बारी टाइम पे मैं लोगों से लड़ाई करता हूँ, मैं बोलता हूँ कि एसएस पैंट्री यूनिट की ज़रूरत क्या है, but again it's your personal choice. अगर आपको लगता है कि आप बहुत सारा सामान स्टैक करके रखने में विश्वास रखते हैं, ऑर्गेनाइजर को विश्वास रखते हैं, तो कर लीजिए। कई बार छोटे किचन की स्पेस में वुडन पैंट्री यूनिट्स ही अच्छा काम करती हैं। तो ये एक एल शेप पूरा हमने किचन बनाया। यहाँ पर इसके साथ सबके साथ स्टोरेजेस बनाई। इधर आप देखेंगे कि हमने ड्रॉर्स बनाई। हमने यहाँ पर सब इनोटेक ड्रॉर्स, हैफले, ब्लम, हेटिक के साथ काम किया। As Woodofa we never believe in local brands. मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कोई भी लोकल ब्रांड यूज़ करना। We either use German, we either use Italian brands. हमें लगता है कि अच्छी चीज़ यूज़ करें, हो सकता है दो पैसे महंगी हो, आज महंगी पड़ रही है, पर ओवरऑल टाइम में ना आपको मज़ा, आपको फील, आपको वारंटी, आपको गारंटी उन ब्रांड्स के साथ मिलेगी। इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया में ख़राब ब्रांड्स बनते हैं। मुझे इंडिया के बहुत सारे ब्रांड्स बहुत ज़्यादा पसंद हैं। डोरसेट की बात करूं, कजारिया की बात करूं, सोमानी की बात करूं, ऐसे बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो इंडिया में बनते हैं, मुझे वो बहुत पसंद है, अच्छा काम भी होता है। तो आप ये देखिए, हमने यहाँ पर एक अंडर टॉप हॉब लगाया, उसके साथ एक हमने वर्लपूल की चिमनी यूज़ करी, ये छोटा सा साइड लिफ्ट अप लगाया यहाँ पर जस्ट फॉर Decor पर्पस कि थोड़ा बहुत Decor कुछ रखना है तो उसके लिए कर सकते हैं। अब आप Kitchen में मूव करेंगे तो प्लान में भी मैं दिखा दूंगा। यहाँ पर हमने एक फ्रिज रखा, एक डबल डोर फ्रिज है ये, जो कि आप खोल सकते हैं। जैसे आप यहाँ से खोलेंगे तो you feel कि एक फ्रिज में जैसे टिपिकल इंडियन हाउस में होता है, खूब सारा सामान, खूब सारा सामान है। तो यहाँ से हमने एंटर किया and now we are going towards the utility. तो यहाँ ना हमने एक वेजी सिंक रखा, छोटा मोटा हाथ धोने के लिए कि आपको कुछ वेजिटेबल्स धोनी है या कुछ थोड़ा बहुत हाथ धोना है तो आप अपने Kitchen में यहाँ धो सकते हैं। उसके बाद जब आप एंटर करेंगे तो ये एक यूटिलिटी एरिया है। तो यहाँ पर हमने जानबूझ के ना एक पार्टीशन क्रिएट किया। कई बार क्या होता है, मेड काम कर रही है, आपके गेस्ट भी हैं, तो आप चाहते नहीं हो कि वो दिखे, तो आप इससे डिवाइड कर सकते हैं। और ये पूरा जो आप पीछे देख रहे हैं ना, थोड़ा सा डर्टी एरिया है क्योंकि यूटिलिटी एरिया है, तो ये पूरा यूटिलिटी एरिया है जहाँ पर आप अपनी वॉशिंग कर सकते हैं, डिश की वॉशिंग कर सकते हैं, डिश वॉशर लगा सकते हैं, पीछे के एरिया को कवर करके you can do lot many things. तो इस सब कुछ हमने इस Kitchen में किया। इस Kitchen के अंदर हमने क्वार्ट्ज स्टोन यूज़ किया टॉप पे, हैफले हेटिक की फिटिंग्स यूज़ करी और सारी इनोटेक में, और हमने बाकी पूरी Kitchen को ग्रे के टोन में रखा। पीछे ये टाइल्स हैं और आगे जितना आप देख रहे हो हाई ग्लॉस के लैमिनेट्स हैं। तो इसमें अगेन बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं, laminates, acrylic, PU, deco, lot many elements are there depending upon your budget and your designer's choice, आप कुछ भी चीज़ ले सकते हैं। गाइज अब चलते हैं मंदिर की ओर। तो हमने ना डाइनिंग एरिया, लॉबी और मंदिर को कंबाइन कर दिया। तो बहुत बारी लोग बोलते हैं कि शशांक मंदिर की ना जगह नहीं मिल पा रही, पूजा यूनिट की जगह नहीं मिल पा रही। इस घर में हमने मंदिर भी बनाया, गुरुजी को बैठने के लिए गुरुजी की चेयर भी बनाई। अब आप सोचो कि कितना कुछ एक ड्राइंग रूम में या एक semi drawing room kind of space में हो सकता है अगर आप सही से प्लानिंग करो। मैं दिखाता हूँ, आ जाओ। तो ये एक मंदिर यूनिट है और यहाँ पर हमने एक CNC cut करके ऊपर डिको पेंट करके एक मंदिर का शटर बनाया और बहुत ही खूबसूरत एक यहाँ पर मूर्ति है भगवान की, गुरुजी की फ़ोटोज़ हैं, कुछ यहाँ पर मंदिर की घंटियाँ हैं और कुछ घंटियाँ इस दरवाजे पे भी हैं। तो जैसे आप मंदिर खोलते हैं ना तो आपको वो सेंस, वो फील, वो मज़ा आने लगता है। नीचे इसकी ड्रॉर्स है इंडिपेंडेंट और उसको सामान रखने के लिए चौकी और खूब सारा सब कुछ रखने की जगह भी है। तो आपको इस तरीके से ना अपनी स्पेस को ऑप्टिमाइज़ करना है। साथ में एक और चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पर हमने मोल्डिंग भी लगा दी क्योंकि हमारी सेंस, हमारी लॉबी के अंदर मोल्डिंग थी, एक एक थोड़ा मोल्डिंग वाला लुक बनाना था, तो हमने वो इसको यहाँ पर प्लेन वॉल पे भी लगा दिया। थोड़ा सा इफेक्टिव यूज़ किया स्पेस का। और ये गुरुजी की चेयर है, यहाँ पर गुरुजी की फ़ोटो है, तो ये भी हमने यहाँ पर लगाई। और आप चेयर देखिए इतनी अच्छी वाइब्रेंट लग रही है ना, देखते ही कितना एनर्जी, कितनी पॉजिटिविटी घर में आ रही है। तो मैं कई बार लोगों को बोलता हूँ कि खाली कलर्स ना अपने हिसाब से मत करो, थोड़ा सा सेंस पॉजिटिविटी, थोड़ा सा सेंस लाइवलीनेस के लिए भी करो घर में, क्योंकि आपका घर सिर्फ आपका नहीं है, जो लोग आ रहे हैं उनका भी है और जो आपके अंदर भगवान बसे हुए हैं ना उनका भी है। तो थोड़ा सा मज़ेदार घर होना चाहिए, फील अच्छी आनी चाहिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हमने लॉबी की स्पेस, जो कि बहुत बड़ा टीवी यूनिट है, एक काफ़ी अच्छा काइंड ऑफ अ Decor और अ बुक शेल्फ है। तो ये ना Decor शेल्फ इसलिए बनाया, इसकी ज़रूरत नहीं थी, इसको हटा भी सकते थे, पर हमें लगा क्योंकि एक पूजा यूनिट बन रहा है तो उसकी जो डेप्थ है और अगर क्रॉकरी की डेप्थ एग्जैक्टली मैच कर दी तो ये पूरी वॉल बहुत अच्छे से डेकोरेट हो जाएगी। और ये बहुत ही लंबी वॉल थी, सो अबाउट ट्वेंटी फीट की एक वॉल थी। यहाँ पर आप देखोगे कि पहले एक दरवाज़ा भी था, मैंने पुराने वीडियो में दिखाया कि उस दरवाजे को भी हमने यहाँ पर बंद किया। तो एक कॉमन वॉशरूम का दरवाज़ा बंद करके बेडरूम से इस्टेब्लिश करा और इस पूरी वॉल को एक अच्छे से यूज़ करने लायक जगह बनाई। और ये एक अच्छा सा एल कॉर्नर सोफ़ा डाला इस लाउंज एरिया के लिए, और यहाँ पर आराम से दो लोग, तीन लोग, चार लोग, पांच लोग बैठ सकते हैं। तो मुझे इतनी कंफर्टेबल स्पेस लगती है ना ये, क्योंकि यहाँ पर आप आराम से टीवी देख सकते हो, फैमिली के साथ बात कर सकते हो, कोई किचन में काम कर रहा है तो देख सकते हो, कौन एंट्रेंस पे आ रहा है तो पता लग जाएगा। तो अल्टीमेटली फ़ायदा पता क्या है कि ये बिकम्स द कोर, कि जो सेंटर कोर होता है ना घर का, ब्रह्मस्थान भी जिसको वास्तु में बोलते थे, तो वो बन जाता है। और वास्तु का ब्रह्मस्थान हमेशा अच्छा पॉजिटिव ओपन होना ही चाहिए। तो यहाँ पर ओपननेस को क्रिएट करने के लिए हमने बहुत सारे एलिमेंट्स के साथ क्रिएट कर दिया। तो पीछे आप देख सकते हो कि ये एक मोल्डिंग है दीवार पे हमने लगाई, ये वॉलपेपर है। अगर आपको मैं बताऊं नहीं तो आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये वॉलपेपर है। आज वॉलपेपर इतने सुंदर, इतने अच्छे तरीके के आते हैं ना, आप कैसा भी यूज़ कर सकते हो। दिमाग से एक पुरानी फीलिंग निकाल दो कि वॉलपेपर मतलब चीप है, घटिया है, बेकार है, ऐसा नहीं है। अच्छे वॉलपेपर अच्छी क्वालिटी के भी आते हैं, आपको बस सही चीज़ पे हाथ रखना है। तो ये एक मोल्डिंग है, यहाँ पर हमने एक Decor Lighting लगाई कि रात में कुछ और मत जलाओ, सिर्फ इसको जला के छोड़ दो तो भी बहुत सुंदर लगता है। तो ये पूरा एल शेप जो एरिया था with the louvres, with the moulding, with the wallpaper और मल्टीपल एलिमेंट्स के साथ इसको डेकोरेट किया। इसकी छत को देखना बिल्कुल मत भूलना, बहुत ही ज़बरदस्त छत है जो कि लास्ट मिनट का एडिशन है। हमने इस पूरी छत पे विनियर लगा के पॉलिशिंग कर दी, जिससे कि थोड़ी फीलिंग ना इसकी और वार्मथ और मज़ेदार आने लगी इस छोटे से लॉबी एरिया की। तो आप देखो कितनी खूबसूरत एक छत है और साथ में दो Lighting हमने ऐड कर दी for just the focus lights. इधर कंसील लाइट्स नहीं लगाई, जिससे कि थोड़ी फील और लग्जरी और प्राइमे फेसी मज़ेदार आ जाए। अब मैं आपको दिखाता हूँ हमने बेडरूम्स में क्या-क्या किया। तो गाइज मैं घर के फर्स्ट बेडरूम में एंटर कर रहा हूँ। ये बेडरूम बिल्कुल डाइनिंग एरिया और इनफॉर्मल लॉबी से डायरेक्ट एक्सेस में है और ये घर का सबसे छोटा रूम है। तो और ये रूम, अ, संजीव जी की एल्डर डॉटर का है, तो वो शी इज़ मैरिड, पर उसके लिए मैं ऐसा guest bedroom cum elder daughters bedroom बनाना चाहते थे, तो हमने उसके लिए क्या किया वो बताता हूँ। तो आइए एंटर करते हैं इस बेडरूम में।
तो ये बेडरूम है, आप देखिए इसके the colours, the palette are kept very very subtle. और मज़े की बात बताऊँ तो इसमें ना एज क्लाइंट संजीव जी का ज़ीरो इनपुट है। उन्होंने मुझे बोला था, शशांक आपकी जिम्मेदारी है इस बेडरूम में आप क्या कर सकते हो बता दो, मैं एक बात नहीं बताऊंगा, मैं एक कलर सजेस्ट नहीं करूंगा, मैं एक डिज़ाइन चूज़ नहीं करूंगा। ये पूरा एक कंप्लीट सरप्राइज़ है, हमने उनके लिए रेडी किया और हमने एंड मोमेंट तक उन्हें बताया नहीं था कि हम क्या करने वाले हैं इस बेडरूम के अंदर। और देखो कितना अच्छा बन के आया। तो ये अपने पीछे एक विक्टोरियन लुक के लिए मोल्डिंग्स लगाई, साथ में दो वॉल लाइट्स लगाई, ऊपर एक एच वी ए सी की जगह थी, इसके अंदर भी ना हमने देखिए ग्रूव से ये सीलिंग करा दी। तो वॉल पे ग्रूव से इतना अच्छा इफेक्ट आ रहा है ना इसका कि ये अपने आप में एक बहुत ही ज़बरदस्त फैंसी अच्छा बेडरूम लग रहा है और टिपिकली एक लाइक अ होटल बेडरूम ही लग रहा है। तो आप एंटर करते हो तो यहाँ पर हमने एक छोटा बेड लगाया फाइव बाय सिक्स का। उसके बाद दो साइड टेबल्स हैं, वॉल Lighting है, ऊपर की चीज़ मैंने बताई। साथ में ना हमने यहाँ पर एक टीवी यूनिट की जगह भी बनाई। आज टीवी यूनिट नहीं लगाया, पर कल को अगर if you want to place a TV unit, simple वही मोल्डिंग्स को कॉपी किया पीछे से, जो पीछे बेड के बैक में लगाया था, एक दो ड्रॉर्स, टिपिकल दो drawers with a good surface लगा दिया। तो यहाँ पर ना हमने एक वार्डरोब भी बनाई जो कि ना बिल्कुल दीवार से फ्लश्ड है। तो ये नीश एक जगह थी, बिल्डर ने बना के दी थी वार्डरोब बनाने के लिए, तो हमने उसको इफेक्टिवली यूज़ कर लिया। और एक एट बाई थ्री की लगभग आठ फुट और लगभग तीन फुट, तो ये दो पल्ले हमने बनाए। उसके अंदर थोड़ा सा विनियर का फील डाला, एक यहाँ पर हमने गोल्डन की मतलब पट्टी जिसको प्रोफाइल भी बोलते हैं वो डाल दिया, और साथ में ना ये प्लेन लैमिनेट लगा दी। अब कोई बोलता है यार शशांक ये क्या नौटंकी करते रहते हो, कभी विनियर लगा रहे हो, कभी लैमिनेट लगा रहे हो, कभी डिको लगा रहे हो। तो हम बोलते हैं सर सिर्फ पैसा नहीं खर्च करना है, अच्छा घर बनाना है, ओवरऑल फील देखेंगे ना, कहाँ पर लैमिनेट लगाने की ज़रूरत है, कहाँ पर डिको लगाने की ज़रूरत है, कहाँ पर पीयू करना है, कहाँ पर पॉलिस्टर करना है। जहाँ आपके पैसे खर्च कराने वहीं कराएंगे, हर जगह नहीं कराएंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस बेडरूम में बाथरूम कैसा है। ये बाथरूम का डोर है, साइड में बेड के साथ में हमने यहाँ पर बाथरूम का डोर था, और यहीं पर ना साइड में एक छोटी सी जगह बन रही थी, यहाँ पर हमने ड्रेसर बना दिया। तो एक अच्छा सा आप देख रहे हैं ovalish kind of a dresser use किया। नीचे दो ड्रॉर्स हैं, एक मुड्डी है बैठने के लिए, थोड़ा बहुत ड्रेस करना है क्योंकि ये गेस्ट बेडरूम है तो उतना ज़्यादा यूज़ नहीं होने वाला, तो उसके हिसाब से हमने बनाया। ये पूरा बाथरूम का काम भी हमने किया और पूरे बाथरूम को रेनोवेट भी किया। क्योंकि थोड़ी छोटी स्पेस है तो मैं आपको दिखा नहीं रहा हूँ कि इसमें क्या-क्या किया, पर पूरा bathroom right from the tiles to the vanity to the counter tops to the fittings, everything was done by us. अब मैं आपको घर का दूसरा बेडरूम दिखा रहा हूँ। This is personally one of my favourite. ये अनन्या का रूम है, ये सर की सेकंड डॉटर है और इनका इतना खूबसूरत बेडरूम बन के आना। I always love this bedroom. Whenever I think of this bedroom I always feel कितना अच्छा, कितना प्यारा बेडरूम है। आओ आपको दिखाता हूँ कि कैसा बना है। तो ये हम इस लॉबी के अंदर एंटर किए, ये पैसेज है फॉर द बेडरूम और यहाँ से हम अब इस बेडरूम में एंटर हो रहे हैं। So this is how This bedroom looks like. ये देखिए, ये ज़बरदस्त बेडरूम अनन्या के लिए कैसा बना। सो, ये एक अच्छा छोटा बेड है, पीछे हमने वॉलपेपर लगाया है। ऊपर अगेन अनन्या को लगा कि यार आपने दीदी के यहाँ तो ये कर दिया, तो मेरे बेडरूम में भी तो कुछ होना चाहिए। तो उसके बेडरूम में भी हमने यहाँ पर ग्रूव से डिज़ाइन बनाया एच वी ए सी के साथ। उसकी एक अपनी छोटी सी स्टडी टेबल है लैपटॉप को यूज़ करने के लिए, उसका थोड़ा बहुत Decor की शेल्व्स हैं, उसका अपना एक पर्सनल ड्रेसर है जो कि बैकलिटेड मिरर है। ये गाइज बड़ी अच्छी चीज़ है, ये अनन्या ने बड़ी लड़ाई झगड़ा करके हमसे बनवाया है। So look at this. So आप इसको बटन दबाए तो आप इसकी लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो अनन्या को लगा, और इसका जो स्टूल है ना ये भी बहुत सही है। आप देखो इसमें मुझे इतना मज़ा आता है ना बैठ के, it's so nice, it's so comfortable, you feel so good about it, और अच्छा लग रहा है, है ना। तो ये एक स्टूल है जो हमने इसके लिए बनाया, इसके साथ इसका अपना थोड़ा स्टोरेज दिया और इसको एक छोटा सा टीवी यूनिट दिया। अगेन टीवी आजकल कोई देखता नहीं है, सब लोगों को नेटफ्लिक्स और लैपटॉप ही चाहिए, तो इसके लिए भी हमने ऑप्शन बना दिया, प्रोविज़न छोड़ दिया, कल को टीवी लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। और ये उसकी एक बढ़िया सी बड़ी वार्डरोब है। जैसा कि आपको पता है कि लड़कियों को ना बहुत अच्छी बड़ी वार्डरोब चाहिए ही चाहिए। तो कैसे बने, तो हमने थोड़ा सा स्पेस बाथरूम से बोरो कर लिया और एक छोटी वार्डरोब को बड़ा वार्डरोब बना दिया। तो आप ये ग्रूव्स देख सकते हैं, सब हमने डिको पीयू का काम किया। तो इस पर पीयू पेंट एक बड़ा अच्छा प्रोडक्ट है, आप लग्जरी को ऐड करने के लिए कर सकते हो। ऑब्वियसली थोड़ा कॉस्टली भी है, तो लैमिनेट सस्ता है, फिर डिको है एंड then PU है। तो इस तरीके से आप अपने आप को फिल्टर आउट कर सकते हो कि आपको क्या काम कराना है। हमने यहाँ पर पीयू का काम किया, मैट पीयू को यूज़ किया उसकी फीलिंग अच्छे से डालने के लिए। और साथ में लॉन्ग मिरर ज़रूर देख लीजिएगा आप, इसका लॉन्ग मिरर भी बड़ा ज़बरदस्त है। अभी तो मैं आऊँगा उस मिरर में, पर देख लो आप, इसे बाल है नहीं मेरे, मैं क्यों बाल बना रहा हूँ। आइए अब मैं आपको घर के बाकी दो बेडरूम्स दिखा रहा हूँ। तो let us talk about the third bedroom now. ये ना सन्स बेडरूम है, तो यहाँ से हम एंटर कर रहे हैं with our lobby passage into the son's bedroom now. आ जाओ मैं आपको दिखाता हूँ कि सन्स बेडरूम की थीम क्या है, और ये बिल्कुल ही अलग है पूरे घर से। Come on I will show you. अब हम सन्स बेडरूम के अंदर हैं, तो ये ना हमने पूरा डार्क थीम में बनाया है। तो यहाँ पर ग्रे, ब्राउन, एक डार्क थीम, उसको शुरू से ही ना एक डार्क थीम पसंद थी और एक टिपिकल टाइप ऑफ बेड चाहिए था कि मुझे ऐसा ही बेड लेना है, तो ये बेड हमने वैसे ही बनाया। तो आप देखते हैं कि ये सब कुछ हमारी अपनी फैक्ट्री में बना। द एंटायर क्विल्ट, जो इसका साइड क्विल्ट है, इसका बड़ा बेड है, क्योंकि उसकी हाइट बहुत अच्छी है, so we wanted to give a big bed कि थोड़ा फीलिंग अच्छी आए। उसकी वार्डरोब के अंदर हमने थोड़ा ग्रे और ब्लैक टिंटेड शटर्स को यूज़ किया।
और बहुत ही सुंदर तरीके से ऑर्गेनाइज्ड एक वार्डरोब बनाई for his suits and his clothes. He doesn't live here, वो ऑस्ट्रेलिया में रहता है, अभी फ़िलहाल पढ़ाई करने के लिए गया है, बट उसको हमने पूरे रूम को ऐसा फील दिया, उसे बिल्कुल भी ना लगे कि ये इंडिया में है। उसको शुरू से ही बाहर की फीलिंग चाहिए थी, उसको शुरू से ही रशिया का एक पर्टिकुलर बेडरूम, एक पर्टिकुलर डिज़ाइन दिमाग में था, पसंद था, तो हमने वही यहाँ पर एग्जैक्टली बना के दे भी दिया। तो ये उसका एक बहुत बड़ा टीवी यूनिट है, क्योंकि he is a gamer, he likes to play lot of games. तो उसका यहाँ पर पीएसपी रखने की जगह, एक्सबॉक्स रखने की हमने जगह बनाई और एक बड़ा टीवी यूनिट लगाने के लिए भी एक जगह बनाई। इस, इस यूनिट की ना बड़ी अच्छी स्टोरी है। पहले ये यूनिट ना यहाँ तक था, तो जब हम बनाने लगे और साइड पे देखा कि यार इतना बड़ा यूनिट ना मज़ा नहीं आ रहा, ड्राइंग में कई बार बड़ा दिख रहा था, अच्छा लग रहा था, पर जब साइड पे देखा तो सही नहीं लगा, इसको हमने कटवा दिया और ये आधा हो गया। तो जितना बड़ा ये स्पेस है वो बच गया और ये अंदर चला गया। तो थोड़ा बहुत Decor रखने के लिए, बुक्स रखने के लिए हमने ये स्पेस बना दिया। जैसा कि आप ऊपर पूरा देख रहे हो, यहाँ पर एक वुडन फ्लोरिंग है पूरे बेडरूम में। इसकी पूरे बेडरूम की फील एक वेरी नाइस कोजी फील है, डार्क फील है। अभी Lighting ऑन है तो आपको थोड़ा ज़्यादा ब्राइट अप लग रहा है, पर otherwise this is very dark theme. तो ये एक मिरर है, उसका ड्रेसर का काम करता है। साथ में यहाँ पर हमने लूवर्स यानी टिंटेड मिरर भी लगाए उसको मैच करने के लिए। और उधर आप देख सकते हैं कि वहाँ पर एक स्टडी टेबल भी बनाई। तो स्टडी टेबल के साथ भी अपनी एक स्टोरी है। तो इसके जो आप गोल्डन ये स्ट्राइप्स देख रहे हो ना, ये मेटल है। इसके ऊपर हमने पीयू का पेंट किया उस मेटल के एलिमेंट के ऊपर, कि जिससे वो उसको एक फील, एक टच लग्जरी का मिल जाए। तो ये एक अच्छी स्टडी टेबल है, कम लैपटॉप टेबल है। पूरा फुल यहाँ पर Decor रखने की जगह है और उसके साथ भी Lighting है। अगर मैं लाइट ऑन कर दूं तो आप देखोगे कि इसके साथ भी लाइट हमने लगा के दिया है। तो कई बार क्या होता है कि आपको सारी Lighting ऑन नहीं करनी बेडरूम की, तो क्या करें, तो आप इक्की दुक्की लाइट्स भी ऑन कर सकते हैं। जितने भी आप ये बेड्स देख रहे हो, मैंने आपको घर में दिखाए, खोल के नहीं दिखाए, ये सारे हाइड्रोलिक बेड्स हैं। अगर मैं चाहूँ तो इसको एक पीस से सीधा सीधा खोल दूंगा। For example if I want to open the bed, तो मुझे कुछ नहीं करना, पूरा गद्दा हटाने की ज़रूरत नहीं है, और बस इसको इस तरीके से बड़े प्यार से अगर खोल दिया तो आपको ये पूरा बेड विद एक स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। अभी तो ऑब्वियसली सामान नहीं रखा हुआ, तो कितना आसान है, आपको कोई गद्दा नहीं हिलाना, आपको कोई चीज़ नहीं हिलानी, और आप ईजीली कोई भी जना आपका बेड खोल सकता है। तो इसको बंद करना भी बड़ा आसान है, ऐसे आपने कर दिया और ये बंद भी हो जाएगा। ये देखिए कितने सुंदर तरीके से, कितने ईजी तरीके से हमने एक बेड खोल भी दिया और उसको बंद भी कर लिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके बाथरूम में क्या किया। इसके बाथरूम की बहुत ज़बरदस्त स्टोरी है, आई विल शो यू. तो यहाँ पर ना बाथरूम और शाफ्ट की एक जगह थी, हमने उसको कंबाइन कर दिया और यहाँ पर अंदर सिर्फ एक वॉश बेसिन और एक सीट लगाई। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि एक अलग सा।
जैसे होटल्स में होता है ना, एक semi semi powder kind of a room बन गया है यहाँ पर, जिसमें सिर्फ एक वॉश बेसिन लगा है और एक यहाँ पर सीट लगी है। अगर मैं इसकी सारी Lighting ऑन कर दूँ तो आपको थोड़ा सेंस देखने को मिलेगा। उसके साथ उसके अपने वहाँ पर परफ्यूम्स वगैरह रखने की जगह मिल गई और यहाँ पर एक एक क्यूबिकल भी बन गया जिसके अंदर हमने बेदिंग की स्पेस भी बना दी। थोड़ा अभी ये डर्टी है, अभी साफ़ सुथरा नहीं है। तो ये हमने क्या किया कि यहाँ पर ना एक शाफ्ट की स्पेस थी, उसको एक बेदिंग स्पेस में कन्वर्ट कर दिया। तो ये टाइल्स लगाई, बड़ी अच्छी सी मोज़ेक टाइल्स लगाई, थोड़ी राउंड राउंड करके एक अच्छा सा personal space of a bathing area बन गया और ये बाथरूम ऑटोमेटिकली बहुत बड़ा लगने लगा। तो इस तरीके से इसको हमने यहाँ पर डिज़ाइन कर दिया। Guys, now we are entering into the last bedroom of the house, which is the fourth bedroom and the master bedroom. आओ मैं आपको दिखाता हूँ इस बेडरूम में क्या-क्या कुछ किया हमने। Come on. ये काफ़ी बड़ा बेडरूम है इस पूरे घर का। So if you see the granularity of the bedroom, आप इसको देख सकते हो। सो अबाउट 18-19 फीट की स्पेस है। सो अबाउट 15 फीट का ये बेडरूम चौड़ा है। इस पूरे घर में सबसे बड़ा बेडरूम यही है। तो यहाँ पर जैसे कि आपको पता है एक बेडरूम में क्या होना चाहिए, बता दो, सोच लो। एक बेड होना चाहिए, अलमीरा होनी चाहिए, टीवी होना चाहिए, ड्रेसर या स्टडी होना चाहिए। तो यहाँ पर भी वो सब कुछ है। एक अच्छा granular bed with a double quilt. तो आप पीछे देख रहे हो ना, तो यहाँ पर भी कपड़े का हमने काम किया, इसको भी क्विल्टिंग कराया और इसके आगे भी हमने यहाँ पर क्विल्ट किया। तो ये पूरा डबल बैक क्विल्ट हो गया। साथ में पीयू का बेड बनाया विद अगेन हाइड्रोलिक। तो हाइड्रोलिक के साथ इस बेड को पुल अप पुल डाउन कर सकते हो। इसके साथ बहुत सारी चीज़ें इस बेडरूम में बहुत स्पेशल। फर्स्ट इज द अलमीरा के शटर्स। अगर आप ये देखोगे तो ये अलमीरा भी ना पीयू पेंट में हमने करी और जैसा कि आप देख सकते हो, I am putting my hand, ये पूरा एक मैनुअल कंप्यूटराइज CNC के साथ हमने डिज़ाइन बनाया। ये क्या मैनुअली बन ही नहीं सकता, तो ये फैक्ट्री से बन के आया और या फिर पीयू करा उसके ऊपर। एक अच्छे से हैंडल्स लगाए, लॉक तो लगाना ही था, अलमीरा इंडिया में है हम तो लॉक तो चाहिए चाहिए, पर कई बार केसेस में लॉक भी नहीं लग पाता है। तो ये अलमीरा हमने उस तरीके से बनाई। यहाँ पर कुछ साथ में जगह बच गई थी तो उसको Decor शेल्फ्स रखने के लिए, बुक्स रखने के लिए, थोड़ा सा आर्टिफैक्ट रखने के लिए जगह बना दी। ये ना एक बिल्डर का एक कॉलम था, इस कॉलम को भी अच्छे से डेकोरेट करना था। वी डिडंट वांट कि कुछ कॉलम बाहर से दिखे, तो हमने इस कॉलम पे भी ना ग्रूविंग करके पीयू का पेंट कर दिया। तो हमने इस रूम के अंदर भी ना एक टीवी यूनिट, स्टडी यूनिट को एक बड़ा ग्रैंडुलर यूनिट बनाया, पीछे वॉल मोल्डिंग्स लगाई और एक इंटीग्रेटेड टीवी प्लस स्टडी का एक यूनिट बनाया। ये इतना बड़ा स्टडी यूनिट है और बहुत ही बड़ा ग्रैंडुलर एक टीवी यूनिट भी है। तो ये पूरे स्पेस को अच्छे से इन्हांस करता है। साथ में एक नया शेप, आपने इस शेप का मिरर कम देखा होगा, हमने मिरर भी लगाया। अगेन ये मिरर भी बैकलिटेड है तो अगर मैं इसको प्रेस करूँगा तो मिरर भी ऑन एंड ऑफ हो जाता है। तो यहाँ पर साथ में एक जगह बनाई अगेन Decor रखने के लिए, थोड़ा बहुत कॉस्मेटिक्स रखने के लिए, क्योंकि ये ड्रेसर भी है। तो एज वुमेन हमारे पास बहुत सारा सामान होता है जो हम दिखाना भी चाहते हैं और येट छुपाना भी चाहते हैं, तो ये सब कुछ इस पूरे यूनिट में हो सकता है। क्योंकि बेडरूम बहुत बड़ा था तो हमने प्रपोज किया कि यहाँ पर ना दो चेयर्स भी लगा लेते हैं। ये दो बेडरूम चेयर्स कई बार बहुत ज़रूरी होती हैं कि आपको एक कॉफ़ी काइंड ऑफ स्पेस चाहिए as husband wife, you want your own private space, नहीं बैठने का मूड है बेड पे, तो आप अगर रूम में जगह है तो एक अच्छी सी coffee table and two chair set लगा सकते हैं। मैं जनरली सोफ़ाज रिकमेंड नहीं करता हूँ बेडरूम्स में, बिकॉज मुझे लगता है उससे ना स्पेस काफ़ी गिर जाती है और वो मूवेबल भी नहीं होता है। पर वेयर दो बेडरूम चेयर्स हमेशा ही आसान है, आप कभी भी पुल आउट पुल इन कर सकते हो, बेडरूम से हटाना चाहो हटा सकते हो और प्रैक्टिकली कैसे भी यूज़ कर सकते हो। साथ में आप जो ये डिज़ाइन देख रहे हो ये सिर्फ और सिर्फ डेकोरेटिव पर्पस है, इसका कोई पर्पस यहाँ पर यूटिलिटी का नहीं है। दो mirrors से थोड़ा रूम और ग्रैंडुलर लग रहा है, क्योंकि विड्थ में ये थोड़ा छोटा था और लेंथ में थोड़ा बड़ा था, तो हमें लगा जितने ज़्यादा mirrors को यूज़ कर लेंगे ये उतना ज़्यादा बड़ा लगने लगेगा। तो इस तरीके से इस पूरे बेडरूम को यूज़ किया। साथ में एक बेडरूम का शैंडलियर भी लगाया, दो फैन लगाए। आप देखिएगा इस बेडरूम के अंदर कई लोग एक फ़ैन से भी काम चला लेते हैं। मुझे लगता है जितना बड़ा बेडरूम का साइज़ होगा, नंबर ऑफ फैंस आपको डेफिनेटली इंक्रीज करने पड़ सकते हैं। एक और ख़ास बात क्या है यहाँ पर, जितने कर्टेन्स हैं पूरे घर में सब सीलिंग टू फ्लोर हैं, तो हमने जितने भी कर्टेन्स यहाँ पर यूज़ करे सब सीलिंग से फ्लोर माउंटेड यूज़ करे, थोड़ी हाइट ना और बढ़ जाती है। टिपिकली अपार्टमेंट्स में हाइट काफ़ी कम होती है, तो अगर आप सीलिंग माउंटेड कर्टेन्स या ब्लाइंड्स लगा दो तो ये थोड़ा और हाइटेड और थोड़ा बड़ा लगने लगता है। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ मास्टर बेडरूम का मास्टर बाथरूम। कितना बड़ा ये बाथरूम है आप देखो, देखते हैं। तो यहाँ पर ना जैसे आप बाथरूम में एंटर करते हो ये अपने आप में रूम से कम नहीं है। तो यहाँ पर हमने दो वॉश बेसिन लगाए, एक बहुत बड़ा काउंटर लगाया जिससे कि आप देख सकते हो उसको थोड़ी स्टोरेज की स्पेस मिल जाए, थोड़े टॉयलेट्स रखने में, टॉयलेटरीज रखने की जगह मिल जाए और थोड़ा फीलिंग ना और अच्छी आ जाए। आखिरकार हम इतना घूमते हैं, इतने होटल्स में जाते हैं, तो हमारा बेडरूम, हमारा बाथरूम क्या होटल से कम है? वो वैसा ही दिखना चाहिए, मेंटेनेबल तो हो पर फील तो होटल की आई जाए। इसी बाथरूम में एक और अलमीरा भी हमने बनाई जो कि अगेन काफ़ी बड़ी अलमीरा है। इसके पीछे आपको कैमरा के पीछे दिखेगी, मैं दिखा देता हूँ। वो अलमीरा थोड़ा इस तरीके से दिखती है। इस दरवाजे को बंद करेंगे तो बंद करते ही आपको ये पूरी अलमीरा दिखने को मिलेगी। तो आपको दिखेगा कि कितनी बड़ी अलमीरा इस बाथरूम में बन गई। साथ में हमने यहाँ पर क्यूबिकल को डिवाइड करने के लिए दो क्यूबिकल्स बनाए, एक बेदिंग क्यूबिकल है और एक सीट का क्यूबिकल है। सीट के क्यूबिकल में भी बंद कर सकते हो और बेदिंग का क्यूबिकल को भी बंद कर सकते हो। आजकल जितने हाई एंड अपार्टमेंट्स होते हैं ना या घर होते हैं तो वहाँ पर दो क्यूबिकल्स तो लगते ही हैं, थोड़ा अच्छी फीलिंग और अच्छा सेंस देने के लिए। तो आपको इससे थोड़ा सा आइडिया भी लग जाएगा। सो गाइज, अब मैं वीडियो के एंड में हूँ और जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था मैं आपको एक बोनस दूंगा। तो अगर आपको मेरे से मिलना है और मेरे से किसी भी टॉपिक के बारे में बात करनी है तो मैं संडे को 11 बजे वेबिनार मास्टर क्लास कर रहा हूँ। उसका लिंक मैंने इस डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और नीचे भी आ रहा है। आप इस लिंक पर रजिस्टर कर लीजिए और मुझे मिलें 11 बजे संडे को, और मैं आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर करूंगा और बताऊंगा कि आप अपने घर को खूबसूरत और कैसे बना सकते हैं।